हेलो एवरिवन नमस्ते कैसे हो आप सब होब करती हूँ आप सब ठीक होंगे फ्रेंस आज हम इस पुराने सलवार का रियूज करेंगे तो सबसे पहले उपर का कट कर लिया है और इसमें से हम सिर्फ दो ही कपड़े के मतलब इस सलवार का ओल्ड क्लोथ है जिसका दो ही लेंगे और बहुत ही प्यारी सी चीज बनाएंगे तो यहां पर सबसे पहले सलवार को खोल देंगे इस तरीके से देखिए अगर आप किसी लाइन नहीं निकल रही तो आप हाट से भी तोड सकते हैं और फिर सीजर का यूज कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे इसमें बहुत स यूज करेंगे अब हम यहां पर वनी जिस पर मार्किंग करते जाएंगे कुछ इस तरीके से ऐसे आपको मार्किंग करते जाना है और उसके बाद यहां से आपको कट लगा लेना है फिर हम यहां पे जिप को अटेज करेंगे तो देखें यहां पे ऐसे कट लगाने के बाद हमने जिप ली है जिसे यहां पे स्टीज करेंगे फिर हम यहाँ पे top stitch कर लेंगे देखे कुछ इस तरीके से अब हम उपर का पार्ट जो है उसे stitch करेंगे और फिर top stitch कर लेंगे ऐसे अब जिब के अंदर हमें runner डाल देना है रना डालने के बाद इस पार्ट को हम साइड में रखेंगे और ये दूसरा पार्ट ले लेंगे जिसका नाब है 18 by 90 इसमें हम सैंटर में नौचीस लगा लेंगे और नौचिस लगाने के बाद जो हमारा दूसरा पार्ट है उसमें भी ऐसे फॉल्ड करके नौचिस लगा लेना है फ्रेंज आपको वीडियो कैसा लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा हम आपकी जैसा आपको जो जीज बनानी है वैसी हम ट्राय करेंगे तो यहां पर हमने ये टॉप स्टीज करने लेनी है चोड़ने के पाद उसके बाद हमें एक बैल्ट बनाने के लिए कपड़ा लेना है 9 x 3 inches का है इसे ऐसे फॉल्ड करके दोनों साइड में स्टीज कर लीजे बहुत ही प्यारा सा हमारा लंच बैग बनेगा बहुत सारी जगह रहेगी अब हम इसे यहां पर आटेज करेंगे उपर से 2.5 इंचिस की जगह छोड़ते हुए दोनों साइड ऐसे आपको स्टीज कर ले यहां पर उपर की साइड दोनों साइड आपको स्टीज करना है ऐसे स्टीज करने के बाद आपको क्या करना है उपर का जो पार्ट है उससे स्टीज करना है यह बहुत ही प्यारा सा इसमें आप बड़ी साइज का ओर्गिनाइजर बना सकते हैं चोटी साइज का बना सकते है मल्टि पर्पर्स ओर्गिनाइजर भी बना सकते हैं अब हमने उपर से स्टीज करने के बाद हम कवर सिलाई करेंगे ऐसे पकड़ते हुए आपको यहां से स्टीज करना स्टार्ट करना है और पूरी राउन में आपको यहां तक स्टीज कर लेना है अब यह देखिए हमारा कवर सिलाई बनकर रेडी हो चुका है अब हम इसे सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद हमारा लंच बैग रेडी है सौपिंग बैग यह आप अपनी अनुशार यूज कर सकती है अपने हिसाब से इसे यूज कीजिए यह लंच बैग है बहुत ही प्यारा सा है आप देख सकते हैं तो कैसा लगा यह आइडिया मुझे कमेंट करके जरूर बताना और ऐसे आइडिया के लिए फ्रेंस दिखते रहें मैजिकल हैंड को जलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाइज भारा